मेरा खुशन यह है कि अभी प्राइवेट ऑगनाइजेसंस में पीटिने का पनिस्मेंट का यह सिस्टम जो है खातम हो गया है हम आपके वीडियो में देखे हैं सब क्या बड़ा सा रोल रखे रहते हैं पुलिस वाला लाठी है और स्टेज बुला के बच्चों को उसी से धु पुलिस काई है और मारते हो कि मतला अगर कोई लड़की छेड़ता है या इसा कोई भी उल्टा पुल्टा करना है कुछ भी गल्ती करेंगे तो पिटाएंगे वो यहां पर कैमरे पे अन केमरा जैसे भी रहें कुछ भी पिटाना तो उनको फिक्स है एक थो कोई मतलब बिध लड़कों को जहां तक पीटने की बात है जब पढ़ाने की बात आएगी तो उसको हम पूरे बहतरीन धंग से पढ़ाएंगे लेकिन जब सजा देने की बात आएगी न तो वो भी बहतरीन धंग से होगा इसे थोड़ी होगा कि बस एक के चीज बहतरीन धंग से होगा और ड और डड़कों के अंदर ये डर बनाना भी ज़रूरी रहता है जो बच्चे है वो आपके इतने दिवाने क्यों है? इतने पागल क्यों है आपके पीछे मतलब मेरे कमेंट सेक्षिन में भरा पड़ाता खान सर कब आएंगे एक आंसर कब आएंगे, मतना ऐसे क्या जादू कर दिया है अपने बच्चों के ओकर यह सवाल हम आपसे भी पूछते हैं, हमारे पे इतना कमेंट है, मेरे तो ओफिस में लोग चले आएंगी सर कभ जा रहे हैं, क्योंकि हम तो एक्जेक्ट है वहीं पढ़ाना है, हम लोग का म याद कर गे मैं है अपना सर जिस पॉइंट पर पढ़ा है आइ थिंक वो सबसे कम है, वो बहुत ही कम है सर यह जो फीस का कल्चर है, यह हमारा इंडियन कल्चर नहीं है हमारा इंडियन कल्चर गुरु दक्षिना है उस हिसाब सही है अक्सीजन जैसे जिन्दगी के लिए जरूरी है, वैसे एजूकेशन जरूरी है कोई यह नहीं कह सकता है कि पैसे के वज़े से यह खान सर के यहां से लोट गया क्या बात जब हम गुलाम थे नहीं, तो अंग्रेजों ने एक चाल चला था कि भारत को हम फिजिकली गुलाम रखेंगे सो दोसा साल मेंटली हजार साल कर देंगे उन्होंने पढ़ाई का मॉडल चेंज कर दिया उन्होंने ऐसा डिजाइन किया कि यह टीचर की रिस्पोंसबिल्टी है वो पढ़ा के चला जाए लड़का हमसे पुछता है सर इतनी भीड है आपके पास तो कह सर डाउट कैसे पूछेंगे हम कर यह तुम्हाँ डाउट बचेगा तब न पूछेगा तुम डाउट यहाप मैंने यूट्यूब पे देखा कुछ वीडियो में कि आपका जो इंसिट्यूट है वहाँ पर आज से कुछ साल पहले कुछ बम गिरे थे कुछ बिरे थे कुछ तो बहुत सॉलीट जगा गिरा था फटा नहीं हो मतलब आपके आसपस बम को भी पता है कि टीचर की इज़द किया जाता है क्या बात है क्या बात है मैं समझ पा रहा हूँ कि ये आपके अंदर जो आटिट्यूड है ये कहां से आ रहा है क्योंकि आप बच्पन से ही फौज में जाना चाहते थे तो आप जंग के मैदान में ही खड़े है एक तरीके से बस फर्क ये है कि आपके हाथ में कलम है हतियार ना हो करके हतियार से ये कादमी की जान जा सकती है कलम से बहुत ताकत होता है सिक्षा एक ऐसा हतियार है ना हर कूरितियों से लड़ सकता है अब तरह की समस्याओं से और यह कैसा अतियारे मिलिटल डिटेक्टर में भी नहीं पकडाता है